हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में jcert class 5 का मैथ में पाठ 9 को स्टार्ट करने वाले हैं। और देखिए फ्रेंड्स, इस चैप्टर का नाम जो है, इस पार्ट का नाम क्या है, देखिए आंकड़ा, आंकड़ा नाम है इस चैप्टर का और इंग्लिश में इसको बोलते हैं data. ठीक है, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको आपका बुक दिखा देता हूँ कि आपका बुक में किस तरीके से आंकड़ा वाला सवाल दिया हुआ है, data वाला किस तरीके से सवाल दिया हुआ है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स, ये है आपका पाठ 9 चैप्टर, नाम है आंकड़ा, इंग्लिश में इसको बोलते हैं data. ठीक है, तो data से रिलेटेड इस चैप्टर में आपको क्वेश्चन सॉल्व करने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर कर रहा है 5 जून, 5 जून क्या होता है तो आपको पता होगा, पर्यावरण दिवस मनाया जाता है इस दिन। ठीक है, 5 जून पर्यावरण दिवस के अवसर पर बाल संसद के बच्चों द्वारा विद्यालय में वृक्षारोपण किया गया। मतलब बाल दिवस के उपलक्ष्य में विद्यालय में, स्कूल में वृक्ष को रोपा गया, लगाया गया। तो देख लीजिए इस तरीके से यहाँ पर कुछ चित्र दिया गया है आपका बुक में। आगे देखिए यहाँ पर कहता है एक नंबर में, विद्यालय परिसर में लगाए गए पौधों की संख्या को सूचना पट पर इस प्रकार दिखाया गया है। यहाँ पर आपको एक सूचना पट दिख रहा होगा। इस सूचना पट में क्या दिख रहा है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा पौधों का प्रकार, मतलब कौन सा कौन सा टाइप का पौधा लगाया गया है और कितना कितना करके लगाया गया है। आम का पौधा लगाया है तो कितना लगाया है, तो यहाँ पर देखिए दिया गया है, आम का 17 पौधा लगाया गया है, नीम का 13 लगाया गया है, जामुन का 18, सखुआ का 33, पीपल का 13 और शीशम का 16। तो आपको इसी सूचना पट को देखते हुए यहाँ पर आपको इसमें भरना है। देखिए कहता है तालिका को देखकर बताइए, यहाँ पर आपको ये तालिका देखिए और इसको यहाँ पर बताइए, तो आपको देखना है और बताना है। ठीक है, देखिए यहाँ पर कह रहा है क नंबर में सबसे अधिक कौन से पौधे लगाए गए, तो यहाँ पर क्वेश्चन आपका कह रहा है। तो देखिए यहाँ पर कौन सा पौधा लगाया गया है, देखिए यहाँ पर देखिए इसमें 17 है, 13 है, 18 है, 33 है, यहाँ पर 13 है, यहाँ पर 16 है, तो सबसे ज़्यादा 33 है। तो देखिए 33 का सीधा में कौन सा पौधा है, सखुआ है। तो बस यहाँ पर आपको क्या करना है, सखुआ लिख देना है। यहाँ पर मैं आपको बुक में ही बता देता हूँ। ठीक है, आप इसको अपना कॉपी में उतार लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर आंसर लिख के सखुआ लिखिएगा। ठीक है, ऐसे लिख दीजिएगा, सबसे अधिक सखुआ पौधे लगाए गए, ठीक है, हैं, इस तरीके से लिख दीजिएगा। आगे देखिए क्या कहता है, ख नंबर में कहता है कौन कौन से पौधों की संख्या बराबर है। तो देखिए यहाँ पर कौन सा कौन सा पौधों की संख्या बराबर है, देखिए यहाँ पर 13 है, यहाँ पर भी 13 है। तो यहाँ पर देखिए ये नीम और यहाँ पर देखिए इसके सीधा में कौन है, पीपल। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका नीम और पीपल, नीम और पीपल हो गया आंसर।
गौ नंबर में कहता है कुल कितने पौधे लगाए गए हैं। तो क्या करना है आपको, जितना भी पौधे लगाए गए हैं सबको जोड़ देना है, ठीक है। तो देखिए ध्यान से जोड़ते हैं यहाँ पर, देखिए सात तीन दस, दस आठ अठारह, अठारह और तीन इक्कीस, इक्कीस और तीन चौबीस, चौबीस और छः तीस हो जाता है। तो तीस का यहाँ पर जीरो लिख देना है, ठीक है। उसके बाद आपका कैरी तो तीन रह जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एक दो तीन, तीन छः सात आठ, आठ और यहाँ पर देखिए तीन ग्यारह, तो यहाँ पर आपको ग्यारह लिख देना है। देखिए टोटल को जोड़ने पर कितना पौधों की संख्या आया, एक सौ दस। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एक सौ दस लिख देना है, ठीक है, ये एक सौ दस। आपको यहाँ पर भाषा में इस तरीके से लिख देना है, कुल 110 पौधे लगाए गए हैं, इस तरीके से आपको लिख देना है। मैं यहाँ पर आपको शॉर्ट में बता देता हूँ आपको क्या करना है। यहाँ पर देखिए कुल लिखना है, कितने को नहीं लिखना है, ठीक है। इसकी जगह पे आपको 110 लिख देना है, कुल 110, यहाँ पर 110 पौधे लगाए गए हैं, इस तरीके से आपको लिख देना है। आगे देखिए घ नंबर में कहता है आपके पसंद के कुल कितने पौधे लगाए गए हैं। तो आप अपना पसंद देख लीजिएगा कि आपको सबसे ज़्यादा कौन सा पेड़ अच्छा लगता है, उसी के अनुसार आप यहाँ पर लिख दीजिएगा। तो आप इसको अपने से खुद से बना लीजिएगा, ठीक है। जैसे आपको यहाँ पर मैं उदाहरण बता देता हूँ, जैसे मान लिया जाए आपको आम का पेड़ अच्छा लगता है
तो यहाँ पर आपका सत्रह हो जाएगा।
और मान लीजिए आपका आम भी पसंद है और जामुन भी पसंद है, तो आम का कितना है सत्रह, जामुन कितना है अठारह, तो सत्रह और अठारह को जोड़ लीजिएगा और यहाँ पर लिख दीजिएगा, बस हो जाएगा आपका आंसर। क्लियर है। अब आगे देखिए अंगा नंबर, अंगा नंबर में है आम के पौधों की संख्या कितनी है। तो अभी देखिए मैंने आपको बताया आम की पौधों की संख्या कितना है, सत्रह है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सत्रह लिख देना है। अगर भाषा में लिखना चाहते हैं तो इस तरीके से लिखिएगा, आम के पौधों की संख्या बराबर सत्रह है, या फिर ऐसे लिख दीजिए आम के पौधों की संख्या सत्रह है, हो गया आंसर। इस तरीके से आप भाषा में लिख सकते हैं। तो I hope कि ये सभी क्वेश्चन का आंसर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। तो देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन में जो है ना, मतलब अगला पेज में आपका क्वेश्चन है, अब कीजिए। यहाँ पर देखिए दो नंबर का है कक्षा पाँच में, मतलब क्लास पाँच में क्या होता है, तीस बच्चे हैं, टोटल बच्चे कितना है तीस। अब कहता है शिक्षक ने प्रत्येक से पूछकर उनके मन पसंद पेय पदार्थों की एक तालिका बनाई। मतलब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक तालिका, इसमें लिखा हुआ है पेय पदार्थ का नाम, मतलब ड्रिंक, ठीक है, कि कौन सा किसको पीना अच्छा लगता है, क्या चीज़ पीना किसको अच्छा लगता है। जैसे किसी को अच्छा लगता है मट्ठा, जिसको छाछ भी बोलते हैं, किसी को अच्छा लगता है पीना दूध, किसी को अच्छा लगता है पीना नींबू पानी, किसी को अच्छा लगता है पीना चीनी शरबत। तो इस तरीके से यहाँ पर चार पेय पदार्थ है। अब किसको कितना पसंद है यहाँ पर संख्या लिखा गया है, बच्चों की संख्या, ठीक है। देखिए मट्ठा पीने वाले बच्चों की संख्या कितना है, आठ है।
दूध पीने वाले बच्चों की संख्या कितना है? दस है। नींबू पानी पीने वाले बच्चों की संख्या आठ है। चीनी शरबत पीने वाले बच्चों की संख्या चार है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए नीचे में तालिका आपको दिया गया है। तालिका को ध्यानपूर्वक पढ़कर इन्हें भरिए। यहाँ पर तालिका को पढ़ना है आपको अच्छे तरीके से और इसको भरना है। तो देखिए यहाँ पर कर रहा है, क नंबर में कहता है दूध पीने वाले बच्चों की संख्या खाली जगह है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे तालिका में दूध पीने वाले बच्चों की संख्या कितना है? दस है। तो बस आपको क्या करना है, यहाँ लिख देना है दस खाली जगह में। हो गया आपका आंसर। बुक में आप नहीं भरिएगा, जितना भी क्वेश्चन है आप अपना कॉपी में उतार लीजिएगा, उसके बाद भरिएगा। ठीक है, मैं आपको बार बार मना कर रहा हूँ बुक में भरने से। आगे ख नंबर में कहता है सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाले पेय पदार्थ का नाम। सबसे अधिक कौन सा पेय पदार्थ बच्चों द्वारा पिया गया? देखिए दूध दस बच्चों द्वारा पिया गया है, मतलब दस बच्चे पीते हैं। तो यहाँ पर लिखना है आपको, देखिए सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाले पेय पदार्थ का नाम। यहाँ पर आपको पेय पदार्थ का नाम लिखना है, संख्या नहीं लिखना है। मतलब क्या पीता है सबसे अधिक बच्चे? दूध पीते हैं। तो यहाँ पर आपको लिख देना है दूध, इस प्रकार, संख्या नहीं लिखना है। ठीक, क नंबर में कहता है मट्ठा छाछ पीने वाले बच्चों की संख्या। संख्या जब तक ना बोले आपको संख्या नहीं लिखना है। इसमें देखिए संख्या नहीं कहा था, इसमें नाम बोला था तो नाम लिखना है, संख्या बोलेगा तो संख्या लिखना है। तो देखिए मट्ठा छाछ, यहाँ देखिए मट्ठा छाछ आपका यहाँ पर दिया हुआ है। मट्ठा छाछ का क्या बोल रहा है? संख्या, बच्चों की संख्या कितना है? आठ। तो संख्या वाला लाइन में आपको देखना है, आठ है ना, तो यहाँ पर आपको आठ लिखना है। अब आठ है, देखिए मट्ठा छाछ पीने वाले बच्चों की संख्या आठ है। आगे देखिए चीनी शरबत पीने वाले बच्चों की संख्या बोला है, तो संख्या में देखेंगे चीनी शरबत का संख्या, देखिए यहीं पर है, चीनी शरबत का संख्या है चार, चार बच्चों ने पिया या फिर पीते हैं, तो चार लिखेंगे यहाँ पर। अब आगे देखिए अंगा नंबर में, ठीक है, ये कहता है इसमें दूध तथा नींबू पानी पीने वाले बच्चों की संख्या, इसमें संख्या कहा है, तो देखिए दूध तथा नींबू पानी, यहाँ पर देखिए ये है आपका दूध और ये है आपका नींबू पानी। अब बोल रहा है कि संख्या बताइए कितना बच्चे पीते हैं, तो इसको और इसको क्या करना है, जोड़ देना है। दस और आठ अट्ठारह, जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा अट्ठारह, तो यहाँ पर आपका अट्ठारह हो जाएगा दोनों मिला के, तो अट्ठारह लिख देते हैं, दूध तथा नींबू पानी पीने वाले बच्चों की संख्या, ठीक है, अट्ठारह हो गया, यहाँ पर अट्ठारह लिख दीजिए, अट्ठारह है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको बना लेना है। मुझे पूरा विश्वास है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। और अगर आप नए हैं, पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। नोटिफिकेशन का मतलब होता है जो घंटी आपको दिखेगा सब्सक्राइब करने के बाद, उस घंटी को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। इससे क्या होता है, जब भी मैं इससे आगे वाला चैप्टर का वीडियो अपलोड करता हूं तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं अब अगला वीडियो में इसका अगला क्वेश्चन को लेकर। तब तक के लिए bye, thank you for watching this video.